जय shriram दोस्तों, आज जिस पुस्तक के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उस पुस्तक का नाम है विदुर-नीति। कोड है इसका एक सौ छत्तीस। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों वापस आते हैं पुस्तक पे। पुस्तक का नाम है विदुर-नीति, कोड है एक सौ छत्तीस। यह महाभारत के उससे उठाई गई है। इसमें महात्मा विदुर द्वारा महाराजा दुर्योधन को मानव kalyan और समाज kalyan के लिए बहुत सारे उपदेश दिए गए थे, बहुत सारी बातें बताई गई थी। उसी बातों को और उसी वक्तव्य को इस पुस्तक में उतारा गया है, जिससे कि लोगों को ये समझ में आ सके कि समाज kalyan कैसे होता है, गलत सही का मतलब समझ सके, समाज kalyan और अच्छे समाज के लिए, अच्छे राजा के लिए क्या अपनी प्रजा के लिए करना चाहिए या गरीब दुखिया के लिए क्या चीज़ करनी चाहिए, इसको पढ़ के हम एक अच्छे नागरिक बन सकते हैं या अच्छे समाज का निर्माण कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पुस्तक छोटी सी है, ये देख सकते हैं साइज पुस्तक का। देखिए विदुर-नीति, कोड यहाँ भी एक सौ छत्तीस दिया हुआ है, महाभारत उद्योग पर्व से। ये देखिए तिरसठवां पुनर्मुद्रण पाँच हज़ार पीस का हुआ है और कुल पुनर्मुद्रण छः लाख बत्तीस हज़ार पीस का हो चुका है। मूल्य इसका मात्र पच्चीस रुपये है। निवेदन यहाँ पर दिया हुआ है। विदुर-नीति महाभारत का एक अत्यंत प्रसिद्ध और परम उपादेय प्रसंग है। इसमें महामना विदुर जी ने राजा धृतराष्ट्र को लोक परलोक में kalyan करने वाली बहुत सी बातें बताई हैं। उद्योग पर्व में आठ अध्याय से आठ अध्याय तैंतीसवें से चालीसवें तक इस प्रसंग के हैं हैं। विदुर-नीति संस्कृत टीकाएं भी हैं। इसमें व्यवहार, वर्ताव, नीति, सदाचार, धर्म, सुख दुख, प्राप्ति साधन, त्याग, ब्रह्मा गुणों तथा कर्मों के निर्णय, त्याग की महिमा, न्याय का स्वरूप, सत्य, परोपकार, क्षमा, अहिंसा, मित्र के लक्षण, कृतघ्न की दुर्दशा, निर्लोभता आदि विशद वर्णन करते हुए राजधर्म का सुंदर निरूपण किया गया है। यह पुस्तक अपठित विद्वान, तरुण, वृद्ध, बालक, स्त्री, शासक, प्रजा, धनी, गरीब, विद्यार्थी, शिक्षक, सेवार्थी और शुद्ध तथा सुखी जीवन निर्माण चाहने वाले प्रत्येक व्यक्ति के काम की है। श्लोकों का अर्थ बड़ी सरल भाषा में किया गया है। आशा है इससे भारत के सभी वर्गों तथा श्रेणियों में नर नारी लाभ उठाएंगे।
देख सकते हैं। यहाँ पर विषय सूची दी गई है कि किस पुस्तक पे क्या बातें हुई हैं, किस पृष्ठ पे, और आठों अध्याय के बारे में यहाँ पर दिया गया है। और ये देखिए श्लोक संस्कृत में दिए गए हैं और फिर उसका हिंदी में अनुवाद किया गया है बहुत अच्छे से। श्लोक आपके बोल्ड में दिए गए हैं और देख सकते हैं श्लोक बोल्ड में दिए गए हैं और जो अनुवाद है वो नॉर्मल फॉन्ट में दिया गया है और काफ़ी अच्छे से अनुवाद दिया गया है। इस तरीके से जैसे ये चौथा अध्याय है, ऐसे ही आठ अध्याय पूरे किए हुए हैं। देखिए लास्ट में आठ अध्याय, आठवां अध्याय है, ये इस तरीके से पूरा किया गया हुआ। देखिए छोटी सी पुस्तक है। और दोस्तों अगर एक अच्छे समाज का निर्माण करना आ, हर कोई चाहता है और अगर आप भी चाहते हैं और आ, जिस तरीके से नम्र निवेदन में और आ, बातें बताई गई हैं और तो आप पुस्तक को ज़रूर पढ़िए और इस तक पुस्तक के बारे अगर पढ़ते हैं तो आप वाकई ही एक अच्छे समाज kalyan आ, आ, के बारे में सोचने का अवसर आपको ज़रूर प्राप्त होगा। और समाज kalyan कैसे करें और एक समाज निर्माण और अपना चरित्र निर्माण इस पुस्तक से आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं और आपको एक समाज में अच्छा और भला मनुष्य बनाने में ये पुस्तक बहुत ही सार्थक साबित होगी। दोस्तों इस पुस्तक को लें और ज़रूर पढ़ें। दोस्तों वीडियो में जो कुछ त्रुटियां होती हैं उसके लिए मुझे क्षमा कीजिए, समय के साथ इन त्रुटियों को दूर किया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अवश्य ही पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों इसी के साथ वीडियो को विराम देते हैं। जय shriram.